सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं unlock tool, how to use unlock tool, how to buy unlock tool को कैसे ख़रीदना है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है, सारा डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। हमारे पिछले वीडियो में बहुत से भाइयों का कमेंट आया था कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए, डिटेल वीडियो बनाइए। तो दोस्तों चैनल पे कुछ प्रॉब्लम की वजह से हमने वीडियोस नहीं बनाए थे, कई महीनों से वीडियोस नहीं आ रहे थे, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। अब कोशिश करूँगा कि आपको रेगुलरली टूल्स के ऊपर अपडेट जो आते हैं और फिर नए नए तरीके जो हैं उनके बारे में मैं आपको वीडियोस दे सकूँ। तो शुरू करते हैं वीडियो को। unlock tool के बारे में पूरा वीडियो होने वाला है, बेसिक से लेके एडवांस तक। अगर आप unlock tool परचेस करना चाहते हो या फिर यूज़ करने आपको नहीं आता तो आप ये पूरा वीडियो देखने के बाद मेरा श्योरिटी है कि आप सेवेंटी परसेंट तो unlock tool यूज़ करना सीख ही जाएंगे और बाकी प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप उसे हंड्रेड परसेंट यूज़ करना सीख सकते हैं। ठीक है, तो ये रहा हमारा unlock tool का वेबसाइट। इस तरीके का पहला पेज आपको मिल जाएगा। पेज के ऊपर दोस्तों जो यहाँ पे मेन चीज़ देखने लायक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं account login twelve hour later can change PC. मतलब अगर आप इस पीसी में लॉगिन कर रहे हो तो आप बारह घंटे के बाद पीसी चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं unlock tool यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन वो पाँच घंटे में पीसी चेंज हो जाता है। पहले तीन घंटे में होता था, अभी बारह घंटे यहाँ पे लिखा हुआ, बट पाँच घंटे में पीसी चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे कुछ वेबसाइट पे या फिर टूल में कुछ ग्लिच होगा, इसकी वजह से ऐसा हो सकता है, या फिर इन्होंने सिर्फ लिखा होगा वो पाँच घंटे में चेंज हो रहा है। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे ऑल पासवर्ड एक्सेप्टेड। तो मतलब अगर आप unlock tool की वेबसाइट से कोई फाइल डाउनलोड करते हैं, दोस्तों ये वीडियो बहुत लंबा होने वाला है। अगर लंबा हो गया तो आपको इसको स्किप नहीं करना है, ये वीडियो पूरा देखिएगा तो ही आपको ये पूरा समझ में आने वाला है। अगर आप बेसिक से एडवांस तक सीखना चाहते हो तो पूरा आपको इसके अंदर मैं सिखा दूंगा। दोस्तों जो सेकंड चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, ये all password extract unlock tool dot net. मतलब इस वेबसाइट से आप जो भी फाइल डाउनलोड करेंगे अगर उसमें पासवर्ड लगा हुआ है तो आपको ये unlock tool डॉट नेट डालना है और आपका जो फाइल है, जो जिप फाइल है, वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। ठीक है, इस पेज पे आपको यही दो डिटेल मिलने वाली है, एक तो पीसी चेंज करने का टाइमिंग और एक पासवर्ड। फिर सेकंड ऑप्शन आता है हमारा डाउनलोडिंग। डाउनलोड पे आएंगे दोस्तों, टूल का अपडेट आता रहता है हफ्ते में, महीने में, पंद्रह दिन में, कभी-कभी लेट, कभी-कभी दो दिन में भी अपडेट आ जाता है। तो मेरे हिसाब से ये बेस्ट टूल है अभी तक के मार्केट में, बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। तो अभी का इसका लेटेस्ट अपडेट जो आप देख सकते हो तेईस आठ नौ को आया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नए अपडेट्स आए हैं इसके अंदर, उसके बारे में हम बाद में देखेंगे। यहाँ पे लास्ट में आप आएंगे तो यहाँ पे कुछ इनके खुद के Youtube चैनल से यहाँ से आप जाके सीख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड के लिंक मिल जाएंगे। एक नया ऑप्शन यहाँ पे आया है डाउनलोड ड्राइवर्स एंड ब्रांड्स, पहले ये नहीं था, तो यहाँ पे आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से आपको फाइल टूल डाउनलोड करने का गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाता है, यहाँ पे ड्राइवर डाउनलोड करने के मिल जाते हैं कुछ फाइल्स, और यहाँ पे आपको आईफोन और आईपैड के फाइल्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे डाउनलोड नाउ का बटन करेंगे तो मीडिया फायर की लिंक खुल जाएगी और यहाँ से भी आप टूल को डाउनलोड कर सकते हैं। ये रहा टूल डाउनलोड करने का पूरा ऑप्शन। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट मॉडल्स में आएंगे तो यहाँ पे आप Xiaomi, Samsung, Huawei, Oppo, Vivo, जो भी जितने भी फ़ोन्स हैं सारे कंपनीज़ के यहाँ पे ब्रांड के नेम मिल जाएंगे आपको। Xiaomi में देखना है, Xiaomi में देख सकते हो। यहाँ पे आप मॉडल नंबर डालोगे जैसे R E D M I Redmi six से हम डालते हैं तो यहाँ पे सिक्स ए सपोर्ट है, तो यहाँ पे सब कुछ दिखा देगा। आप उसका बूट लोडर अनलॉक कर सकते हो, ऑथ कर सकते हो, एम आई अकाउंट रीसेट कर सकते हो, सारा कुछ यहाँ पे जो जो सपोर्ट है सब दिखा देगा इसके अंदर।
तो इस तरीके आप सारे चीज़ें चेक कर सकते हो। सैमसंग में भी चेक कर सकते हो कौन कौन सा मॉडल सपोर्ट है, हुआवेई में भी चेक कर सकते हो कौन कौन सा मॉडल सपोर्ट है। दोस्तों इसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे unlock tool ओपन करने के बाद। ओप्पो में भी आप चेक कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फर्मवेयर का ऑप्शन आ जाता है। फर्मवेयर मतलब कुछ फाइल्स जो हैं ये unlock tool आपको खुद प्रोवाइड करती है, जैसे कि ड्राइवर्स हो गए, कुछ कुछ किसी किसी फ़ोन के फाइल्स भी मिल जाते हैं। अभी ज़्यादा फाइल्स नहीं है बट किसी किसी फ़ोन के आपको फाइल्स पे मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स फर्मवेयर का एक्सेस लेने के लिए आपको सबसे पहले लॉगिन करना ज़रूरी है। तो लॉगिन कैसे करना है हम पहले वो देख लेते हैं। अब इसके बाद आगे आपको ऑप्शंस दिखाऊंगा मैं। तो यहाँ पे आगे ज़्यादा कुछ नहीं है, फर्मवेयर है, फिर लाइसेंस एक्टिवेशन करने के लिए बहुत सारे वेबसाइट मिल जाएंगे, रीसेलर्स मिल जाएंगे, ये कुछ उनके फोरम्स हैं, यहाँ पे आप जाके सीख सकते हो, हेल्प वीडियो के उनके जो चैनल्स है वो हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है, आपको किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले आपको आपका यूज़र नेम क्रिएट करना है, जिसे हम क्रिएट कर लेते हैं G S M. Email I D डालने के बाद दोस्तों आपको पासवर्ड क्रिएट करना है, जो भी पासवर्ड आप यहाँ पे लगाते हो वो पासवर्ड क्रिएट करना है। अगेन वही सेम पासवर्ड आपको डालना है, यहाँ पे रोबोट चेक पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दोस्तों क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद अगर आपका सब कुछ email ID, email ID, user name और दोनों पासवर्ड सेम रहेगा तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट होने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन पेज पे चले आना है। लॉगिन पेज पे आने के बाद यहाँ से डिटेल पूरा शुरू होता है, आपको कैसे टूल को एक्टिवेशन करना है। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आप लोगों ने देख लिया। सबसे पहले आपको यूज़र नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, दोनों पासवर्ड डालना है, चेक करना है I am not robot पे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पे आपके लॉगिन करना है, आपको लॉगिन करके दिखा दो अपनी आईडी। लॉगिन करने के लिए दोस्तों आपको यूज़र नेम पासवर्ड डालना है, यहाँ पे चेक करना है। इसके बाद आप लोगों को कैप्चा के बारे में तो मालूम ही होगा। तो यहाँ पे ये क्रॉस वॉल्स हमें सिलेक्ट करने के लिए बोला, तो ये हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे वेरीफाई कर देंगे। ये वेरीफाई होने के बाद दोस्तों फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपका जो अकाउंट है लॉगिन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स सबसे ज़रूरी चीज़ आपको टूल को बाय कैसे करना है, ठीक है, how to buy tool. तो टूल को बाय करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। रजिस्ट्रेशन के बाद यूज़र आईडी आपका और ईमेल आईडी से रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, यूज़र आईडी क्रिएट हो जाएगा। यूज़र आईडी क्रिएट होने के बाद आपको जिस किसी से भी रजिस्ट्रेशन करना है, जैसे अगर आप किसी वेबसाइट से करा रहे हो, मैं किसी भी वेबसाइट को रिकमेंड नहीं करूँगा, हमसे कराना आप हमसे भी करा सकते हो और भी किसी से भी करा सकते हो, ठीक है, इसमें कोई भी पाबंदी नहीं, आप जिससे मन उससे कराइए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए यूज़र आईडी क्रिएट करना है। यूज़र आईडी क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पे कॉर्नर में चले आना है और my account पे क्लिक करना है आपके यूज़र आईडी के ऊपर। यहाँ पे आपको आपका यूज़र आईडी और ईमेल आईडी दिख जाएगा। ये दोनों चीज़ें आपको दोस्तों प्रॉपर तरीके से सेंड करनी है, अलग-अलग, ईमेल आईडी अलग, यूज़र आईडी अलग, जिस किसी से भी आप एक्टिवेशन कराएंगे ये दोनों चीज़ें आपको ज़रूर लगेंगी। ये दोनों एक्टिवेशन करने के सबमिट करने के बाद वो सामने वाले पे डिपेंड करता है वो कितना जल्दी आपका एक्टिवेशन करता है। मिनिमम तीस मिनट तो लग ही जाते हैं एक्टिवेशन करने में, हम भी करते हैं, आप किसी और से भी करा सकते हैं। अगर आप लोग एक्टिवेशन करना चाहते हो तो मैं एक्टिवेशन के लिए लिंक दे दूंगा, ऊपर आई बटन में आपको एक वीडियो दिख जाएगी, उसके अंदर नंबर आपको मिल जाएगा एक्टिवेशन, वहाँ पे आप टूल को करा सकते हो, नहीं तो आप कहीं भी करा सकते हैं, आपके ऊपर है।
तो इस तरीके से दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आ जाते हैं यहाँ पे हम फर्मवेयर में। रजिस्ट्रेशन करने के बाद अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, लॉगिन कर लिया, तब उसके बाद आपको ये फर्मवेयर का एक्सेस मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे कुछ कुछ फाइल्स आपको मिल जाएंगी देखने के लिए, जैसा कि आपको मैंने बताया था पासवर्ड में unlocktool डॉट नेट है, हर फाइल का पासवर्ड यही है, ठीक है। और उसके बाद आप एम आई का भी फाइल्स कुछ कुछ मिल जाएंगे, सैमसंग में भी कुछ फाइल्स मिल जाएंगे, हुआई के भी मिल जाएंगे, ओप्पो के भी, वीवो के भी, जो भी फाइल्स अवेलेबल्स हैं अभी तक unlock tool के वेबसाइट पर वो सारे फाइल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। बट ये आपको एक्सेस करने के लिए पहले रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन करना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद अब बारी आती है टूल को डाउनलोड करने की, ठीक है। तो यहाँ पे हम डाउनलोड पे चले जाएंगे। डाउनलोड पे जाने के बाद हम यहाँ पे किसी भी एक लिंक से, चाहे आप गूगल ड्राइव से कर सकते हो, चाहे आप मीडिया फायर से कर सकते हो, ठीक है। उसके अंदर आपको दोस्तों एक ऑप्शन और मिल जाएगा, डाउनलोड ड्राइवर्स एंड ब्रांड्स। तो इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ ये नया अपडेट आया है, पहले नहीं था ये, कुछ दो तीन अपडेट से हमको ये ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे एप्पल के ड्राइवर डाउनलोड कर सकते हो और भी बहुत सारे फाइल्स हैं, एम, एम टी के के जो डी ए फाइल्स है वो मिल, मिल जाते हैं, हवाई के ड्राइवर्स मिल जाते हैं और मीडिया टेक, क्वालकॉम सारे ड्राइवर्स मिल जाते हैं, मोटोरोला के ड्राइवर्स मिल जाते हैं, नोकिया के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। और यहाँ पे एक वाई बारह का ई एम आई प्रीलोडर मिल जाता है। इसकी मदद से आप टेस्ट पॉइंट से फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। और ये वाई ट्वेंटी वन का न्यू सिक्योरिटी पैच का भी प्रीलोडर आपको मिल जाता है, इसे भी आप फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। ये सारे प्रोसेस आप देख सकते हो। और ये सब फाइल्स बहुत से लोगों को नहीं मिलती थी, इसलिए यहाँ पे unlock tool ने खुद ही यहाँ पे अपडेट में डाल दिया है, तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये सारा कुछ दिख गया। टूल डाउनलोड करने के सिंपल आपको मैंने बता दिया, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आपका टूल पेज खुल जाएगी। मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो फिर यहाँ पे आपको गूगल ड्राइव का भी लिंक मिल जाएगा, गूगल ड्राइव से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये सारा कुछ यहाँ से टूल को एक्टिवेशन करने से लेके रजिस्ट्रेशन करने से लेके लॉगिन से लेके एक्टिवेशन कैसे कराना है, सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है। वेबसाइट पे आना है, रजिस्ट्रेशन करना है, लॉगिन करना है, लॉगिन करने के बाद यूज़र आईडी और ईमेल आईडी जिससे भी आपको रजिस्ट्रेशन कराना है, एक्टिवेशन कराना है, उसको यूज़र आईडी और ईमेल आईडी आपको सेंड करना पड़ेगा और पेमेंट जो भी रहेगा वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा। वो सेंड करने के बाद आप एक्टिवेशन आपका टूल हो जाएगा। टूल एक्टिवेट होने के बाद दोस्तों आपको टूल को यहाँ पे कैसे डाउनलोड करना है हमने वो भी बता दिया। अब चलते हैं फटाफट हमारे टूल की तरफ। तो ये हमने यहाँ पे टूल डाउनलोड किया हुआ है, हम आपको, आपको दिखा दूँ। ये रहा हमारा unlock tool. तो यहाँ पे ये जिप फाइल में है, तो हम सबसे पहले इसे एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद दोस्तों ये हमारा unlock tool एक फोल्डर के अंदर एक्सट्रैक्ट हो गया, देख सकते हैं यहाँ पे। टूल को ओपन करने के लिए सिंपली डबल क्लिक करना है और टूल आपका ओपन हो जाएगा। येस कर देना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का। टूल ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो उसकी फाइल बनती है, यहाँ पे ये सी ड्राइव में एक फाइल मिलेगी। ये फर्स्ट टाइम इस पीसी में, क्योंकि अभी हमने पीसी फॉरवर्ड मारा था। आप अगर फर्स्ट टाइम टूल को डाउनलोड करेंगे थोड़ा सा टाइम लेगा वो चालू होने में, क्योंकि क्या होता है ना, पूरे वो बैकग्राउंड में पूरे फाइल्स को क्रिएट करता है, तो अभी यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक फोल्डर बन गया सी ड्राइव में टूल का, और यहाँ पे हमारा जो टूल है वो ओपन हो चुका है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप कोई बैकअप लेंगे तो मैं आपको पहले इस फोल्डर के बारे में बता दूँ। बैकअप्स के अंदर जो अगर आप कोई E F, E F S file backup ले रहे हो तो यहाँ पे आएगा आपका unlock tool से एन वी रैम का बैकअप ले रहे हैं, क्यू सी एन का बैकअप ले रहे हैं, सिम लॉक का बैकअप ले रहे हैं और बहुत सारे यहाँ पे जो भी फाइल्स के बैकअप होंगे, ऑप्शन जो होंगे टूल के अंदर, वो सारे फाइल्स आपको सी ड्राइव में unlock tool फोल्डर के अंदर मिलने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे बाइनरीज हैं, डी ए फाइल्स हैं, डेटा शीट है, मतलब ड्राइवर्स हैं, मतलब टूल को वर्क करने के लिए बहुत सारी चीज़ें लगती हैं, तो वो सारे कुछ आपको इसी फोल्डर के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो इस फोल्डर में आपको ज़्यादा छेड़खानी नहीं करना है, लॉग्स मिल जाएंगे जो जो आप काम करेंगे यहाँ पे अलग अलग लॉग्स बनते रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से आपका टूल हो जाएगा। टूल दोस्तों डाउनलोड करने के बाद अगर आपका टूल एक्टिवेट नहीं है तो लॉगिन नहीं होगा, यहाँ पे एक्टिवेट ना हो करके बटन आने वाला है, तो आपको उसको एक्टिवेशन करना पड़ेगा। ये फ्री टूल नहीं है, बहुत से लोग क्रैक का डालते हैं, बट आ, मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप, आपको अगर काम करना है तो थोड़ा सा खर्चा तो करना ही पड़ेगा। क्रैक फाइल्स से क्या होते हैं ना, वायरसेस आते हैं और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, उनके बारे में मैं बात नहीं करूँगा, ठीक है। ये हमारा टूल जो है वो ओपन हो गया और अब हम यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन के टाइम पे ध्यान रखिएगा आपका ईमेल आईडी जो है वो परफेक्ट होना चाहिए, नहीं तो अगर आप कभी बाई चांस पासवर्ड भूल जाते हो तो आपको उसे रीसेट करने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो ध्यान रखें, ईमेल आईडी ऐसा डालें कि जो आपके पास वर्किंग ईमेल आईडी हो, सही ईमेल आईडी हो, जिसका पासवर्ड भी आपको पता हो ईमेल आईडी का, तो ही उस ईमेल आईडी को इसमें डालें, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चालू हो गया। तो दोस्तों जब तक टूल चालू हो रहा है मैं आप सभी को बता दूँ, हमने एक नया चैनल को क्रिएट किया है, नया चैनल चालू किया है, उस पर आप जाके थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइएगा। उस पर हम थोड़े से टेक के वीडियोस और अनबॉक्सिंग के वीडियोस और लाइफस्टाइल्स के वीडियोस, व्लॉग, छोटे शॉर्ट्स व्लॉग्स के हिसाब से डालेंगे, तो आप उस पर भी थोड़ा सा सपोर्ट दिखाइएगा। बाकी इस चैनल पे आपको मोबाइल सॉफ्टवेयर से रिलेटेड और अदर टेक से रिलेटेड वीडियोस ज़रूर इस पर मिलते रहेंगे। उस चैनल पे भी आप लोगों को थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट दिखाना है। सो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा पूरा टूल जो है फर्स्ट टाइम ओपन होता है तो इसी तरीके से दिखता है। आपका भी अगर आप नए आईडी है, पुराना आईडी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, आप नया आईडी भी लॉगिन करोगे इसी तरीके का आपको टूल मिलने वाला है। इसमें कोई भी सेटिंग्स से अलग नहीं है, सारे सभी लोगों को सेम ही सेटिंग्स मिलती हैं, कोई भी इसके अंदर आपको सेटिंग भी अलग से करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती और ना ही होता है इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले इस साइड हम देख लें कि यहाँ पे हमारे राइट हैंड साइड हमें क्या क्या ऑप्शन मिल जाता है। नीचे शुरू करते हैं, यहाँ पे डेट ऑफ टाइम दिखेगा, यूज़र आईडी दिखेगा, पीसी किस पीसी में लॉगिन है वो दिखेगा, और यहाँ पे जो नए अपडेट्स आए हैं वो दिखने वाले हैं। कॉम्पोर्ट मतलब मीडिया टेक, क्वालकॉम, जो भी कॉम्पोर्ट यहाँ पे जो भी फ़ोन आपके कनेक्ट होंगे वहाँ पे कॉम्पोर्ट में दिखेंगे। जैसे कि अगर आप सैमसंग का फ़ोन लगा रहे हो तो यहाँ पे सैमसंग का फ़ोन दिखेगा, और क्वालकॉम फ़ोन लगा रहे हो एडीएल मोड में तो एडीएल के पॉइंट्स पोर्ट्स यहाँ पे दिखेंगे। एम टी के मीडिया टेक फ़ोन लगा रहे हो तो मीडिया टेक के पोर्ट्स दिखेंगे। एम टी के क्वालकॉम, एस पी डी जो भी लगाओगे पोर्ट्स आपको यहाँ पे ही दिखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे एक फास्ट कनेक्ट का बटन मिल जाता है जो फास्ट थोड़ा सा प्रोसेस को फास्ट कर देगा, ठीक है। कनेक्शन जो है वो फास्ट होता है, कहीं ना कहीं यूएसबी में जो रीड एंड राइट स्पीड होती है वो फास्ट होती है, ठीक है। और ये कॉम्पोर्ट के बाद ऊपर आपको यूएसबी ये मिल जाएगा। इसमें आपको नॉर्मली बोलूँ तो अगर आप फ़ोन को फास्ट बूट मोड में लगाएंगे तो उस पर आप वहाँ पे आपको ये यहाँ पे दिखने वाला है। एडीबी मोड में अगर आपका फ़ोन कनेक्ट होगा तो यहाँ पे दिखने वाला है। और कुछ कुछ ऑप्शंस में यहाँ पे आपको दिखेंगे, जैसे साइड लोड एम आई में साइड लोड मोड आता है उसमें आपको यहाँ पर दिखने वाला है। और बहुत सारे ऑप्शन से आप कनेक्ट करेंगे तो आपको दोनों किसी एक पोर्ट में दिखना ही दिखना ज़रूरी है। अगर आपका यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो आपको डिवाइस मैनेजर में देखना पड़ेगा। डिवाइस मैनेजर यहाँ से भी आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हो। डायरेक्ट यहाँ पे ऑप्शन भी मिल जाता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपका डिवाइस मैनेजर ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपका यहाँ पे डिवाइस मैनेजर में जो पोर्ट दिखेगा आपको यहाँ पे वो पोर्ट दिखने वाला है, जिसका मतलब आपको डिवाइस मैनेजर बार बार ऊपर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके सामने ही आपको यहाँ पे पोर्ट दिख जाएगा कि आपका फ़ोन कनेक्शन सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। इतना देख लिया हमने। फिर यहाँ पे आपको एक कॉन्फ़िग का बटन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ड्राइवर सिग्नेचर डिसेबल करने का ऑप्शन मिल जाएगा। ड्राइवर सिग्नेचर डिसेबल ज़रूरी होता है किसी किसी पीसीज में जो कि येलो आइकॉन आता है ड्राइवर के ऊपर, तो अगर आपका ड्राइवर सिग्नेचर डिसेबल नहीं रहेगा तो आपका जो flashing है वो नहीं होगा, क्योंकि आपका जो टूल है और जो फ़ोन है वो ड्राइवर जो है वो प्रॉपर तरीके से इंस्टॉल नहीं होगा और कनेक्ट नहीं होगा टूल में, तो आपका flashing और unlocking कोई भी प्रोसेस होगा वो स्टार्ट नहीं होने वाला, ठीक है। और भी बहुत सारे डिसेबल विंडोज़ डिफेंडर और रेडिट है और ये सब बहुत कुछ unlock tool driver download कर सकते हो। L I B U S B driver जो अभी के ओप्पो फ़ोन्स के लिए बहुत ज़रूरी है। और ये कुछ एम टी पी ड्राइवर्स है, clean U S B sharing software. अगर आपके पास कोई जैसे U S B over network है या फिर कोई चीज़ है तो वो सब यहाँ पे आपको क्लीन कर सकते हो आप यहाँ से। ऑटो सेव लॉग, जो लॉग्स है वो ऑटो सेव होंगे, जो लॉग्स है वो ऑटो सेव होंगे। यहाँ पे हाइड यूज़र नेम करेंगे तो आपका यूज़र नेम जो है वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। डिवाइस मैनेजर के बारे में तो आपको मैंने बता ही दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे टेस्ट पॉइंट का ऑप्शन मिल जाता है। टेस्ट पॉइंट का ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको इस तरीके का एक पैनल खुल जाएगा। यहाँ पे Xiaomi, Huawei, Vivo, Oppo, V Smart, Lenovo जो भी ब्रांड्स हैं सपोर्टेड हैं सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। जियो फ़ोन का भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जिस किसी फ़ोन्स का आपको टेस्ट पॉइंट देखना है आप गूगल पे सर्च करते हो, अगर गूगल पे क्या होता है कभी-कभी प्रॉपर तरीके से नहीं मिलता तो आप यहाँ पे आके सर्च करते हो। जैसे मैं Xiaomi पे क्लिक करता हूँ, मुझे चाहिए नाइन ए का, तो नाइन ए के अगर आपको टेस्ट पॉइंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो टेस्ट पॉइंट है यहाँ पे आप देख सकते हो। नॉर्मली नाइन ए तो डायरेक्ट भी हो जाता है अप डाउन प्रेस करके। इन केस कोई नया सिक्योरिटी आता है तो उसके लिए वर्क होगा। तो ये देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट पॉइंट। तो आपको गूगल पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि क्या होता है ना गूगल पे बहुत ही कंफ्यूज्ड फ़ोटोज़ मिलती हैं, मिल जाते हैं क्लियरली, आपको ढूंढने आना चाहिए। अगर आप नए हो तो आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट ये ऑप्शन दे दिया यहाँ पे। सिंपली आपको टेस्ट पॉइंट पे आना है और सारे फ़ोन्स के टेस्ट पॉइंट आपको मिल जाएंगे, जो भी आपको काम करना है। सैमसंग के सैमसंग में मिल जाएंगे, वीवो के वीवो में मिल जाएंगे, जो भी है ई डी एल के टेस्ट पॉइंट्स, एम आई के test points, sorry M T K के टेस्ट पॉइंट। जैसे आपको दिखा दूँ वाई बारह और वाई पंद्रह का टेस्ट पॉइंट यहाँ पे क्या दिया हुआ है देख सकते हैं। यहाँ पे ये जो सी एल के होता है यही हमें ग्राउंड से शॉर्ट करना पड़ता है। ये हमारा इस तरीके से आपको टेस्ट पॉइंट्स यहाँ पे आप ढूंढ सकते हो। उसके बाद यहाँ पे फास्ट बूट ऑप्शन आता है। यहाँ पे जैसे फास्ट बूट के अंदर आपको किसी फ़ोन का इन्फो रीड करना वो रीड कर सकते हो, वाई के भी रीड कर सकते हो। ए डी बी मोड में आपको ए डी बी में ए डी बी के ही ऑप्शंस रीड करने को मिल जाएंगे, जैसे क्विक इन्फो ले सकते हो, रीबूट कर सकते हो, और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये सारे ऑप्शंस तो ज़्यादा यूज़ में नहीं आते, तो इसके बारे में मैं ज़्यादा डिटेल्स नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि इस सब का यूज़ बहुत ही कम यूज़ होता है, तो इसके बारे में जान के भी मतलब नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ फास्ट बूट के शॉर्टकट्स मिल जाते हैं जो हम पहले सी एम डी में करते थे ना, कमांड प्रॉम्प्ट में, वो सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ से आप फ़ोन को रीबूट भी कर सकते हो, जैसे कि जो फ़ोन सपोर्टेड है fast boot to E D L, यहाँ पे fast boot to E D L method one method two भी हो जाएगा। पावर ऑफ भी कर सकते हो फ़ोन को, बूट लोडर में रिबूट कर सकते हो, नॉर्मल भी रिबूट कर सकते हो, रिकवरी मोड में भी डाल सकते हो उसको। तो बहुत सारे ऑप्शंस आप आपको मिल जाते हैं। जैसे आपका कोई फ़ोन है, अगर वो सपोर्ट है इसके अंदर फास्ट बूट मोड में जाके रिकवरी मोड में जा सकता है। अगर उसमें कोई सिक्योरिटी पैच लेटेस्ट नहीं है, अगर वो सपोर्टेड है तो अगर आपका कीपैड का कोई वॉल्यूम का की ख़राब है तो आप यहाँ से रिकवरी मोड में उसे ईजिली डाल सकते हैं। ऊपर एक ऑप्शन मिल जाता है, ये यहाँ पे लैंग्वेज है, यहाँ पे हेल्प आपको मिल जाएगा, बट ये वर्क नहीं कर रहा है, कुछ एरर है, तो इसकी ज़रूरत तो पड़ेगी नहीं है क्योंकि सिंपली ज़्यादा सपोर्ट वहाँ से मिलने वाला है नहीं आप लोगों को। आप लोगों को ही टूल डाउनलोड करना है, आप लोगों को ही टूल यूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं एम आई से। एम आई पे आते हैं दोस्तों। दोस्तों वीडियो लंबी हो रही है, आप बोर मत होइएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्या क्या ऑप्शन है सारे ऑप्शन दिखा रहा हूँ। चाहते तो मैं शॉर्टकट में भी वीडियो बना सकता था, बट ये जो वीडियो मैं बनाना चाहता हूँ जो ऑप्शन नहीं बता सकते वही नहीं बताऊँगा, बाकी जो ऑप्शन यहाँ पे आप लोगों को मैं बता सकता हूँ वो सारे ऑप्शन मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम एम आई में आएंगे। एम आई में आने के बाद दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे एम आई फ्लैश मिल जाता है। एम आई फ्लैश के अंदर दोस्तों आने के बाद यहाँ पे मॉडल नंबर मिल जाता है, जो भी मॉडल आपको फ्लैश करना है यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जो सपोर्टेड है दोस्तों, बहुत सारे मॉडल सपोर्टेड है। और यहाँ पे आपको डायरेक्ट फाइल डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पे मॉडल सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, आपका फाइल जो है वो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। डायरेक्ट आपको गूगल ड्राइव से ही फाइल आपको यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे शो ऑल दिखेगा, मतलब कोई अगर आप फ़ोन फाइल सिलेक्ट कर रहे हो तो यहाँ पे शो ऑल का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे फाइल्स आपको दिखने लगेंगे। कुछ कुछ फाइल्स हिडन रहते हैं तो वो भी दिखने लगेंगे। फर्मवेयर इन्फो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फर्मवेयर इन्फो दिखेगा। ये ऑप्शन डिसेबल है। ऑटो रीबूट पे करेंगे तो फ़ोन आपका flashing होने के बाद ऑटो रीबूट होएगा। एम आई क्लाउड रोम, तो कुछ कुछ फ़ोन्स को एम आई क्लाउड रोम से फ्लैश करना पड़ता है एम आई अकाउंट अनलॉक करने के लिए, उसके लिए ऑप्शंस हैं। प्रोटेक्ट ई एफ एस, इस पर आपको हमेशा टिक लगा के रखना है, इससे आपका जो भी फ़ोन का सिक्योरिटी है वो हमेशा सेफ रहेगा। इरेज ई एफ एस करेंगे तो आपका सिक्योरिटी जो है वो इरेज हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसको टिक ही रहने दीजिएगा। रीसेट एम आई अकाउंट यहाँ पे डायरेक्ट कर सकते हो, एफ आर पी कर सकते हो, डिसेबल एम आई अकाउंट कर सकते हो, फुल फ्लैश कर सकते हो। फुल फ्लैश करने के लिए यहाँ से आपको मोड्स मिल जाएंगे। फास्ट बूट मोड में वीवो का यहाँ पे ऑप्शन क्यों दिख रहा है क्या मालूम। यहाँ पे फास्ट बूट मोड में एम आई को आप फ्लैश करते हो, ई डी एल मोड में कर सकते हो। तो यहाँ से आपको इस फाइव फोल्डर के आइकॉन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जाके जहाँ पे भी आपका फाइल है उसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो उसका फाइल होता है उसको यहाँ पे आप लोड कर सकते हो और यहाँ पे आपको सारे फाइल्स यहाँ पर दिखने लगेंगे। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सर्वर पर क्लिक करना है। फाइल सेलेक्ट करने के बाद जो मॉडल है वो मॉडल सेलेक्ट करना है। मॉडल सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्वर एक सेकंड, मैं कोई अच्छा सा मॉडल सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। जैसे समझ लीजिए हमें यहाँ पे Redmi 6 Pro flash करना है, ठीक है। Redmi 6 Pro Pro select कर लेना है, सर्वर पे टिक कर देना है, यहाँ पे फाइल सिलेक्ट करना है और नॉर्मली फ्लैश पे क्लिक कर देना है। आपका फ़ोन अगर कनेक्टेड रहेगा तो यहाँ पे flashing स्टार्ट हो जाएगी। कस्टम पे क्लिक करके यहाँ पे आप कस्टम फायर हाउस फाइल जो होते हैं एम आई एम आई के क्या क्वालकॉम के सारे फ़ोन्स के फायर हाउस जो फाइल होते हो वो सिलेक्ट कर सकते हो, कहीं कहीं ये काम आता है। उसके बाद सिक्योरिटी ऑप्शन में आते हैं, एम आई में ही सिक्योरिटी ऑप्शन आपको मिल जाता है। ये ऑप्शन स्पेशली unlocking के लिए यूज़ होता है। जैसे आपको कोई भी एक मॉडल सिलेक्ट करना है, जैसे हमको ये अनलॉक करना है, यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे आपको बी रोम और रेडियल, अगर एम टी के फ़ोन है तो वहाँ पे आपको एम टी के में कनेक्ट होगा, सेम ही ऑप्शन मिलने वाला है। बी रोम का मतलब और रेडियल का मतलब क्वालकॉम का। बूट लोडर अनलॉक अगर सपोर्ट है बूट लोडर मिलेगा। फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, एफ आर पी कर सकते हो, एम आई अकाउंट डिसेबल कर सकते हो, ओ टी ए भी डिसेबल हो जाएगा इसके अंदर आपको। Reset reset M I account कर सकते हो, ई एफ एस जो है उसे बैकअप कर सकते हो, बैकअप लिया हुआ ई एफ एस को रिस्टोर कर सकते हो, वाइप कर सकते हो। उसका सेकंड ऑप्शन आपको मिलता है फास्ट बूट इन्फो रीड करने का, जैसे कि यहाँ पे आपको मैंने बताया ही था। कस्टम बूट कस्टम रिकवरी, तो ये आपको कस्टम रिकवरी मोड में लेके चले जाएगा। Write custom recovery, fast boot custom recovery, तो ये सारे ऑप्शंस तो हम मैंने भी कभी सही बताऊँ तो यूज़ नहीं किए हैं। इसकी ज़रूरत आप लोगों को तो पड़ेगी। अनलॉक बूट लोडर कर सकते हो फास्ट बूट मोड में, फास्ट बूट मोड में एफ आर पी भी सपोर्ट है, ठीक है। उसके बाद रिकवरी ऑप्शन आता है यहाँ पे, वही सेम दोनों ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे रिकवरी मोड में भी कुछ कुछ फ़ोन्स के एम आई अकाउंट सपोर्टेड हैं। और उसके बाद जो मेन जो नया अपडेट आया है आपको बता दूं मैं, रिकवरी मोड में अगर सपोर्ट है तो आपको यहाँ पे एफ आर पी और एम आई अकाउंट कर सकते हो, फॉर्मेट भी कर सकते हो, रूट भी इंस्टॉल कर सकते हो। रूट तो आप लोगों को पता ही होगा। ये side load side load mode जो नया अपडेट आया है आप लोगों को बता दूं, एम आई के जो फ़ोन है लेटेस्ट जिसमें रिकवरी 5.0 रहता है उसको आप साइड लोड मोड में फॉर्मेट कर सकते हैं, एम आई अकाउंट अनलॉक कर सकते हैं, एफ आर पी भी अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। बिना फ़ोन को ओपन किए, भले हुई हो क्वालकॉम फ़ोन हो, क्या से ई डी एल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। फ़ोन को रिकवरी मोड में डालना है, एम आई असिस्टेंट मतलब जिसको हम साइड लोड मोड बोलते हैं उसको उसमें कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपको यू एस बी जो यहाँ पे दिखा रहा हूँ यहाँ पे पोर्ट दिख जाएगा और आपको simply erase F R P पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे साइड लोड मोड करेगा, ए डी बी इंटरफेस के लिए सर्च करेगा वो। आपका फ़ोन अगर ए डी बी मतलब जो एम आई असिस्टेंस मोड है उसमें कनेक्ट रहेगा तो यहाँ पे आपका जो अगर फ़ोन सपोर्टेड है उसमें सिक्योरिटी पैच लेटेस्ट है, कुछ कुछ फ़ोन्स हो जाते हैं, कुछ कुछ फ़ोन्स में ही एरर आता है, ठीक है, ये ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद सब फंक्शंस में आएंगे, कुछ सर्वर चेक करने के लिए आपका आप एफ I am I number डाल के अपने फ़ोन का सर्वर देख सकते हो, एफ एम आई ऑन है कि नहीं, मतलब एफ एम आई मतलब एप्पल का नहीं, ये एम आई में भी ऑन रहता है, तो आपका जो फ़ोन होता है वो रीलॉक होता है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। बाईपास का ऑप्शन मिल जाता है। ये डी आई जी पोर्ट के बारे में आप लोगों को पता होगा, सिक्योरिटी अपडेट करने के लिए काम आता है, तो आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो अगर फ़ोन में सपोर्ट है तो। Review M I cloud rooted phone में कम, अगर आपका फ़ोन रूटेड है और ए डी बी मोड में कनेक्ट करके आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो, ओ टी ए अपडेट को डिसेबल कर सकते हो, फायरवॉल इंस्टॉल कर सकते हो, इंस्टॉल ड्राइवर कर सकते हो, एम टी बी ड्राइवर है। स्पेशली दोस्तों ये जो है ये आप लोगों को एफ आर पी बाईपास करने के लिए, मतलब जो फ़ोन के अंदर ब्राउज़र्स ओपन हो तो उसके लिए काम आता है। तो ये सब ड्राइवर आपको इंस्टॉल करना पड़ता है। एक्टिव ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ब्राउज़र एक्टिवेट होगा आपके डिस्प्ले पे, ठीक है। यहाँ पे वो सर्च करेगा, इंस्टॉल होगा, ठीक है। सेकंड ऑप्शन आपका आता है सैमसंग में। सैमसंग में भी सेम सारे ऑप्शंस आपको ऐसे ही देखने को मिल जाएंगे। अगर आप ऑडिन फ्लैश में आएंगे तो जैसे हम ऑडिन में नॉर्मल फ्लैश करते हैं उसी तरीके से यहाँ से भी आप फ़ोन को फ्लैश कर सकते हो। तो इसका ज़्यादा यूज़ कोई करता नहीं है क्योंकि सब ऑडिन से ही सैमसंग को फ्लैश कर लेते हैं क्योंकि उसमें बेस्ट ऑप्शन मिल जाता है और वो कहीं ना कहीं एक ऑफिशियल टूल है सैमसंग का। और उसके बाद सिक्योरिटी में आएंगे, सेम आपको जो भी फ़ोन अनलॉक करना है यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। एक ऑडिन मोड होता है, यहाँ पे इरेज कॉनेक्स कर सकते हैं, कॉनेक्स का लॉक अभी कुछ कुछ फ़ोन्स में आते हैं, एफ आर पी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सब ऑप्शंस आप पहले चेक कर लें गूगल पर डाल के सपोर्टेड है कि नहीं, क्योंकि क्या होता है अगर आप फ़ोन को डाउनलोड मोड में लगाते हैं और यहाँ से डायरेक्ट इरेज एफ आर पी करते हैं तो कुछ कुछ फ़ोन से दोस्तों जो करप्ट हो जाते हैं उन्हें फ्लैश करना पड़ता है, बहुत सारी दिक्कतें आती है। तो कभी भी कोई भी फ़ोन करने से पहले उसे एक बार क्रॉस चेक कर लें गूगल पे डाल के कि आपका ये जो फ़ोन है वो सपोर्टेड है कि नहीं, इसके अंदर कैसे होगा। इनकेस कुछ कुछ फ़ोन जो है सॉफ्ट ब्रिक हो जाते हैं तो आप यहाँ से उसे फिक्स भी कर सकते हो डाउनलोड मोड में डाल के। फ़ोन को डाउनलोड मोड में डालना है और सॉफ्ट सॉफ्ट ब्रिक पे क्लिक करना है और आपका जो फ़ोन है वो फिक्स हो जाएगा। उसके बाद फंक्शन में दोस्तों सबसे बेस्ट ऑप्शन जो मैं आपको बताता हूँ unlock tool में है ये रिमूव एफ आर पी, ठीक है। ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है unlock tool का। जो फ़ोन सैमसंग के स्टार है, ज़ीरो स्टार है, जिसमें कोड कोड वर्क कर रहा है, टेस्ट कोड जिसे बोलते हैं, अगर वो वर्क कर रहा है आप लोगों का तो यहाँ पे आपके पास चार मेथड मिल जाते हैं। चारों में से एक मेथड तो वर्क करता ही करता है अगर आपके पास कोड वर्किंग है तो। बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आती है ड्राइवर की वजह से आती है, तो दोस्तों ड्राइवर कभी भी उसको अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है ड्राइवर इंस्टॉल करे, पोर्ट चेंज करे, केबल चेंज करे, क्योंकि लगभग लगभग जिसमें टेस्ट कोड वर्क कर रहा है, स्टार है, जीरो स्टार है, वर्क कर रहा है, वो सारे फ़ोन हो ही जाते हैं लगभग लगभग। यहाँ पे नेम सिंपली आपके फ़ोन में स्टार है, ज़ीरो स्टार है डालना है, फ़ोन को कनेक्ट करना है। यहाँ पे कोई भी ऑप्शन एक सिलेक्ट कर सकते हो आप, इसके अंदर method one, method two, method three, एक एक ऑप्शन करके आप चेक कर सकते हो। उसके बाद आपके फ़ोन का आईडी भी इनेबल होगा, अलाउ ऑप्शन आएगा, अलाउ करेंगे, आपके फ़ोन का जो भी एफ आर पी है वो रिमूव हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको download mode, enter download mode है, कॉम पोर्ट, अगर आपका फ़ोन नॉर्मल लगा है तो उसको डाउनलोड मोड में डाल सकते हो। फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, बहुत ही कम फ़ोन्स में सपोर्ट करता है इसका। अगर आपके फ़ोन का आई डी और कॉम पोर्ट है ऑन है तो इन्फो भी रीड कर सकते हो। ये ड्राइवर इंस्टॉल करने के लिए, जैसे मैं आपको बताता एफ आर पी बाईपास करने के लिए काम आता है, ठीक है, एफ आर पी बाईपास करने के लिए काम आता है ये। और ये F R P bypass M T P में ब्राउज़र्स ओपन होती है, ये सारे उसी के लिए है। और ये ए डी बी मोड में पासकोड रिमूव होता है, इरेज एफ आर पी होता है। ए डी बी मोड में आप डिसेबल भी कर सकते हो ओ टी ए अपडेट को। उसके बाद हम आते हैं हवाई पे। हुआई में भी दोस्तों आपको इसी तरीके के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। हुआई के बहुत सारे जो प्रोसेसर सी पी यूज़ हैं वो सपोर्टेड हैं इसके अंदर, जैसे कि सिक्स फाइव नाइन है, हॉनर नाइन लाइट में शायद सिक्स फाइव नाइन है, उसको सपोर्ट कर सपोर्ट करता है। हमको मॉडल नंबर सिलेक्ट करना है, फ़ोन को कॉम वन पॉइंट ज़ीरो में कनेक्ट करना है, टेस्ट पॉइंट कॉम वन पॉइंट ज़ीरो में आप उसे एफ आर पी भी इरेज कर सकते हो। यहाँ पे फास्ट बूट अनलॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद Erase V E R list एक और पहले हम flashing के लिए करते हैं तो उससे भी आप यहाँ पे इरेज कर सकते हो। नॉर्मली सब लोग यहाँ पे एफ आर पी के लिए ही यूज़ करते हैं। यहाँ पे आप सिंपली आपका सी पी यू सपोर्टेड जो है उस पर लगाना है टेस्ट पॉइंट से कॉम वन पॉइंट जीरो आना चाहिए। यहाँ पे टीम अगर आपका फ़ोन कॉम वन पॉइंट जीरो में कनेक्टेड है तो यहाँ पे आपका इरेज एफ आर पी का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अपग्रेड फ्लैश का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अंदर यहाँ पे आपको फ़ोन को फ्लैश भी कर सकते हो, जो जो मॉडल सपोर्टेड है यहाँ पे वर्जन के साथ साथ फाइल्स भी आपको डाउनलोड करने को मिल जाएंगी। साथ में यहाँ पे एफ आर पी के भी फाइल आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। बहुत सारे फ़ोन जो होते हैं दोस्तों हॉनर टेन लाइट जैसे आप सकते हैं, आप मॉडल नंबर के साथ दिया हुआ है। किसी किसी फ़ोन्स को आपको दोस्तों क्या करना पड़ता है, उसे डाउनग्रेड करना पड़ता है, उसके बाद आपका एफ आर पी रिमूव होता है। तो यहाँ पे आपको फाइल्स भी डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है। अपग्रेड मोड मतलब हवाई में अपग्रेड मोड आता है जिसके ऊपर आप फ़ोन को फ्लैश कर सकते हो। एक फास्ट बूट मोड आता है दोस्तों, एकदम डिटेल में तो नहीं बता सकते आप, सिंपली ये ऑप्शंस आपको मैं बता दे रहा हूँ। फास्ट बूट मोड में फ्लैश कर सकते हो, अपग्रेड मोड में फ्लैश कर सकते हो, फास्ट बूट से ही रिकवरी कर सकते हो, फास्ट बूट से नॉर्मल कर सकते हो, और फास्ट बूट से आप उसको टेस्ट पॉइंट मोड मतलब कॉम वन पॉइंट जीरो पे भी लेके जा सकते हो। और बहुत सारे ऑप्शन से रिबूट भी कर सकते हो। फ्लैश बटन है यहाँ पे, ऑटो रिबूट पे चेक कर देना है, फ़ोन फ्लैश होने के बाद ऑटो रिबूट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप फास्ट बूट रोम भी बना सकते हो। और सिक्योरिटी ऑप्शन में यहाँ पे एफ आर पी का ऑप्शन मिल जाएगा। फास्ट बूट में वही डम फाइल पैटर्न है, इरेज एफ आर पी है, backup O E M info, जैसे हमारा सैमसंग में ई एफ एस है, एम आई में है, वैसे ही यहाँ पे ओ ई एम इन्फो है। कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे, रीड राइट कार्ड भी, राइट राइट कार्ड भी रीड राइट कर सकते हो। फंक्शन बटन में आपको यहाँ पे एडवांस इन्फो मिल जाता है, रिमूव हवाई I D मिल जाता है अगर I D B mode on है तो। ये भी आपको दोस्तों तीनों ऑप्शन जो एफ आर पी बाईपास के लिए मिलते हैं। पहले ड्राइवर इंस्टॉल करना है, एक्टिव ब्राउज़र से आपका ब्राउज़र होगा, और किसी किसी में गूगल मैप की ज़रूरत पड़ती है तो गूगल मैप भी ओपन हो सकता है। मेटा, तो यहाँ पे ये रीड इन्फो है, इरेज हवाई I D है और फैक्ट्री रीसेट है, और N V M E N V RAM backup ले सकते हो और राइट रिस्टोर भी कर सकते हो एन वी रैम, जो ये भी एक सिक्योरिटी फाइल है। ओप्पो में चले आते हैं दोस्तों। ओप्पो की बात करें तो ओप्पो के अंदर भी सेम सबसे बेसिक सारे फ़ोन सारे टैब्स में यही सबसे बेसिक है। आप कोई भी टैब यूज़ करेंगे उस ब्रांड के अंदर जितने भी मॉडल सपोर्टेड है वो आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको boot loader supported boot loader का ऑप्शन मिलेगा, एफ आर पी का, factory reset, factory reset F R P दोनों मिल जाएगा। कुछ कुछ फ़ोन दोस्तों ओप्पो के सेफ फॉर्मेट में भी सपोर्टेड है। अगर आपका फ़ोन यहाँ पे सेफ फॉर्मेट दिखा रहा है, सेफ फॉर्मेट मतलब आपका डेटा नहीं उड़ेगा, सिर्फ आपका लॉक उड़ जाएगा। ओप्पो I D भी सपोर्टेड है, रिमूव डेमो भी सपोर्टेड है दोस्तों, आप डेमो भी रिमूव कर सकते हो। डिसेबल ओ टी ए, तो ओ टी ए भी डिसेबल कर सकते हो आपको चेंज, तो इसके बारे में बात ही नहीं करेंगे, छोड़िए ये सब वर्क ना ही करे तो ये अच्छा है, ठीक है। रिपेयर के लिए ही खाली यूज़ करें। उसके बाद आपको फंक्शन बटन में भी ए डी बी में डेमो रिमूव करने को मिल जाता है, Oppo I D carrier switch करने का ऑप्शन मिल जाता है, डिसेबल ओ टी ए अपडेट मिल जाता है, फिक्स वाईफाई असिस्टेंट, किसी किसी फ़ोन में एफ आर पी के बाद ये प्रॉब्लम आता है तो उसे आप फिक्स कर सकते हो। ये भी आपको तीनों options F R P bypass के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे सिक्योरिटी के अपडेट्स मिल जाते हैं राइट करने के लिए। मेटा मोड, जैसे कि एम टी के फ़ोन्स में मेटा मोड का ऑप्शन आता है, वो मेटा मोड में आप फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। एंड्रॉयड इलेवन तक सपोर्टेड है, होते नहीं है कुछ कुछ फ़ोन्स होते हैं, कुछ कुछ फ़ोन्स जो एम टी के मोड में नहीं होते उनको टेस्ट पॉइंट मोड में उनको मेटा मोड में करना पड़ता है। कुछ बहुत सारे फ़ोन्स इसी ट्रिक से आप कर सकते हो। आपको यहाँ से नॉर्मली पहले आके फ़ोन को मेटा मोड में डाल देना है। यहाँ पे की सेव फॉर्मेट भी कर सकते हो, पैटर्न भी रीड कर सकते हो अगर सपोर्टेड है तो, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करोगे आपका फ़ोन मेटा मोड में आएगा और फ्लैश होगा। ये सारे फ़ोन्स के लिए काम करता है। ई एम एम सी भी है, यू एफ एस के लिए भी है। जैसे आपको मालूम है दो टाइप के स्टोरेज आते हैं, जो आई सीज आते हैं, E M M C I C आते हैं। E M M C I C जो आते हैं, एक यू एफ एस आता है, एक ई एम एम सी आता है। जो हमारा फ़ोन का हार्ड डिस्क होता है वो रहता है वो एंड्रॉयड इलेवन और दो ऑप्शन मिल जाते हैं हमें एंड्रॉयड इलेवन में। बैकअप एन वी एम ई भी ले सकते हो आप ए डी बी मोड में, सॉरी मेटा मोड में, और रिस्टोर भी कर सकते हो, सिम अनलॉक भी कर सकते हैं। और ये डी आई जी मोड है, क्यू सी एन राइट और रिपेयर करने के लिए काम आता है। और नीचे सिक्योरिटी के अपडेट मिलता है। वीवो में भी सेम ही चीज़ है। नॉर्मल दोस्तों सारे फ़ोन जैसे अनलॉक होते हैं, सारे ऑप्शंस अलग है। किसी किसी फ़ोन्स में अनलॉक ऑप्शंस अलग हैं तो मैं आपको बता दूंगा। वीवो में भी दोस्तों यहाँ पे आपको जो भी मॉडल अनलॉक करना है, मॉडल सिलेक्ट करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है, रिमूव वीवो अकाउंट करना है, और मॉडल के हिसाब से यहाँ पे आपको सपोर्टेड ऑप्शंस भी मिल जाएंगे। बूट लोडर, एम आई और सॉरी डेमो, और उसके बाद वीवो अकाउंट मिल जाएंगे, सिक्योरिटी के प्रॉब्लम मिल जाएंगे। प्री लोडर में भी आप डाल सकते हो फोर्स करके। तो इसमें बहुत सारे फ़ोन्स में प्रॉब्लम आते हैं, पहले आप देख लें आपका फ़ोन प्रॉपर सपोर्टेड है या नहीं। तो ये वीडियो में दोस्तों आप लोगों को मैं ऊपर ऊपर ओवरव्यू दे रहा हूँ, लेकिन आपको ये देखने के बाद ऑप्शन समझ में आ जाएंगे। अगर आप न्यू यूज़र हो तो आप इसे यूज़ करना सीख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फंक्शन बटन में आपको वही सेम सारी चीज़ मिल जाते हैं। फास्ट बूट टू क्वालकॉम के ऑप्शन मिल जाते हैं। फ़ोन सपोर्टेड जो है वो फास्ट फोर सी डी एल कर सकते हैं, इरेज एफ आर पी कर सकते हैं, डेमो रिमूव कर सकते हैं। एफ बी का मतलब ये पूरा फास्ट बूट ही है। स्क्रीन लॉक भी कर सकते हैं, रीड इन्फो का ऑप्शन मिल जाता है, ओ टी ए डिसेबल कर सकते हैं, किसी किसी में नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम आता है उसको फिक्स कर सकते हैं। ये तीनों ऑप्शंस दोस्तों यहाँ पे आपको एफ आर पी बाईपास करने के लिए मिल जाता है। ये प्रीलोडर इनेबल, प्रीलोडर मोड में आप ए डी बी और डी आई जी इनेबल कर सकते हो। या इसमें भी सेम आपको मेटा मोड मिल जाता है, जैसे आपको मैंने ओप्पो में बताया था, रीड इन्फो कर सकते हो, मेटा मोड में फॉर्मेट कर सकते हो, एन वी रैम को बैकअप और रिस्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे फिर डी आई जी मोड आ जाता है, यहाँ पे क्यू सी एन राइट और रिपेयर के लिए काम आता है, जो कि क्वालकॉम फ़ोन्स में यूज़ होता है ज़्यादा करके। और ये प्रीलोडर मोड में डेमो रिमूव करने का ऑप्शन मिल जाते हैं। वीवो के अंदर बहुत सारे फ़ोन सपोर्टेड है दोस्तों। आप जाके अगर सिर्फ सर्च करो unlock tool की जो वेबसाइट है उस पर आप सपोर्ट मॉडल में जाके देख सकते हो यहाँ पे कौन कौन से मॉडल सपोर्टेड हैं। और बहुत सारे मॉडल जो सपोर्टेड नहीं है वो भी यहाँ पे होते हैं। आप गूगल पे चेक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। We smart, मिज़ू, दोस्तों ये सब फ़ोन्स के बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि ये सब फ़ोन्स भी सेम उसी तरीके से ऑप्शन मिल जाता है। Normal option model number select करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है और इरेज एफ आर पी करना है। नॉर्मल ये दोनों फंक्शन होते हैं। और एफ आर पी बाईपास के मिल जाते हैं। मेटा मोड में भी फॉर्मेट कर सकते हो। डी आई जी ऑप्शन जो क्वालकॉम के रहेंगे उसके बारे में हो जाएगा। म्यूज़िक में भी वही चीज़ रहेंगे। जो मेन मेन जो ज़्यादा करके यूज़ होता है दोस्तों यहाँ पे M I, Samsung, Oppo, Vivo का मैंने आपको बता दिए। म्यूज़िक में भी सेम ही आएंगे। टेक्नो में भी आपको अगर एम टी के फ़ोन है तो नॉर्मल आपको फ़ोन सिलेक्ट करना है, जो फ़ोन है आपका इरेज एफ आर पी करना है, erase F R P factory reset कर सकते हो, वाइप एन वी एम ई कर सकते हो। ज़्यादा ऑप्शन इसमें नहीं मिलते आपको। जो ऑप्शन यहाँ पे आपको सिर्फ टेक्नो में सिर्फ आपको एफ आर पी और फैक्ट्री रीसेट के ही ज़्यादा ऑप्शन मिलते हैं। कुछ कुछ फ़ोन्स के बूट लोडर के भी ऑप्शन मिल जाते हैं, एन वी एम ई भी वाइप करने का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन राइट करने का कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद आसूस का ऑप्शन मिल जाता है दोस्तों। आसूस के अंदर भी सेम ही ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है। जो भी फ़ोन है, अगर आपका फ़ोन ए डी एल मतलब क्वालकॉम फ़ोन है तो ए डी एल मोड में कनेक्ट करके उसको फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, एफ आर पी कर सकते हो अगर आपका फ़ोन यहाँ पे सपोर्टेड है। आपको दोस्तों चेक करने के लिए बार बार टूल ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल सपोर्ट मॉडल में जाके जो भी ब्रांड का आपको करना है उस ब्रांड के ऊपर नाम, कौन कौन से ब्रांड मॉडल सपोर्टेड है, आपको सारा कुछ यहाँ पे दिख जाएगा। आप ऊपर आके यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फंक्शंस में आपको ए डी बी इनेबल करने का ऑप्शन मिल जाएगा फास्ट बूट मोड में, ठीक है। आसूस का भी हो गया। अब एल जी देखते हैं हम दोस्तों। एल जी में ज़्यादा मॉडल्स तो नहीं है, फिर भी बहुत सारे मॉडल्स हैं। ए डी एल मोड में, बीरो मोड में, टेस्ट वन मोड में बहुत कुछ ऑप्शन मिल जाता है आपको। नॉर्मली जैसे सारे फ़ोन्स को आप करते हो, मॉडल सिलेक्ट करना है, मॉडल सिलेक्ट करना है, मॉडल सिलेक्ट करने के बाद डिसेबल लॉक स्क्रीन कर सकते हो, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, ए डी बी इनेबल कर सकते हो। ये सारे ऑप्शंस आपको एफ आर पी बाईपास करने के लिए मिल जाएंगे। ई डी एल और वीरो का आपको सभी को पता ही है। फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन आ जाता है, एफ आर पी का आ जाता है इसके अंदर, बैकअप ई एफ एस और रिस्टोर ई एफ एस का आ जाता है, वाइप का भी ऑप्शन मिल जाता है इसके अंदर। तो ये सारे मॉडल्स इसके अंदर सपोर्टेड हैं। बाद में नोकिया का ऑप्शन आता है। नोकिया के भी बहुत सारे फ़ोन सपोर्ट है unlock tool में, कुछ कुछ एच एम डी फ़ोन्स भी सपोर्टेड है, एस पी डी फ़ोन्स जो है वो भी सपोर्टेड है इसके अंदर, और कीपैड फ़ोन भी कहीं ना कहीं सपोर्टेड है। बहुत सारे फ़ोन सपोर्टेड हैं, बहुत सारे फ़ोन इससे अनलॉक होते हैं। एस पी डी के फ़ोन बहुत सारे अनलॉक हुए भी हैं। अभी के नए अपडेट में unlock tool ने नोकिया के बहुत सारे एस पी डी फ़ोन्स के नए नए अपडेट दिए हैं। C ten, C one plus आप यहाँ से अनलॉक कर सकते हो। दोस्तों कुछ कुछ फ़ोन्स अनलॉक नहीं होते तो उसमें आप परेशान मत होइएगा, सिक्योरिटी का प्रॉब्लम होता है, या तो फिर अगर सिक्योरिटी सही है तो आपके फ़ोन में पीसी में ड्राइवर का प्रॉब्लम हो सकता है, वो चीज़ आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे भी आपको फैक्ट्री रीसेट और रीसेट भी मिल जाएगा। फंक्शंस में आएंगे, वही बाईपास करने का ऑप्शन मिल जाएगा। फास्टबूट मोड में फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप यहाँ पे नोकिया के फ़ोन्स में आपको बता दूँ हमने किया हुआ है, फास्टबूट मोड में अगर फैक्ट्री रीसेट पे क्लिक करेंगे, कुछ कुछ फ़ोन जो है वो रिकवरी मोड में नहीं जाते वाइप होने के लिए। जैसे आप फैक्ट्री रीसेट करेंगे फास्टबूट मोड में तो आपका जो फ़ोन है वो रिकवरी मोड में जाएगा, आप वहाँ से उसको वाइप कर सकते हैं, ठीक है। डी I ji mode में वही सेम क्वालकॉम फ़ोन्स के लिए क्यू सी आर राइट करने का ऑप्शन मिल जाता है। मेटा मोड है ये जो कि एम टी के मोड के लिए है, तो ज़्यादा तो इसका यूज़ होता नहीं है, आप यूज़ करके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है ऑप्शन लेनोवो का, ठीक है। लेनोवो में भी दोस्तों ज़्यादा ऑप्शन आपको मिलते नहीं है। अगर आपका फ़ोन एम टी के है तो यही boot loader unlock, boot loader unlock relock का ऑप्शन मिल जाता है, factory reset, erase F R P का ऑप्शन मिल सकता है। ए डी एल मोड में भी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। एम टी के मोड में भी फंक्शन बटन मिलता है, एफ आर पी बाईपास का। डी I ji mode में वही क्वालकॉम फ़ोन्स के लिए काम आता है ये ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे क्वेश्चन राइट करने के लिए। और क्वालकॉम में भी सेम ही ऑप्शन है, ठीक है। और यहाँ पे सिक्योरिटी का N V data read write कर सकते हो। सो तो अब इसके बाद ये चीज़ आप, ये दोनों टैब आपको मिस नहीं करना। ये दोनों टैब बहुत ही स्पेशल टैब है unlock tool का, बहुत सारे काम इससे होते हैं। तो सबसे पहले आपको मैं क्वालकॉम टैब के बारे में बता दूं। तो क्वालकॉम टैब में दोस्तों आपके आके यहाँ पे एक यूनिवर्सल टूल मैं बोलूँ तो खुल जाता है, जैसे कि क्वालकॉम के जितने भी फ़ोन है, अगर आपके पास उसकी फ़ाइल है, प्रॉपर फाइल है, उसका फर्मवेयर है, उसका फायर हाउस है, एक्सएमएल फाइल जिसको हम बोलते हैं, जो एक्सएमएल फॉर्मेट रहता है उसका वो फाइल है, तो आप उसको किसी भी क्वालकॉम फ़ोन को फ्लैश फ्लैश कर सकते हैं यहाँ पे आके। यहाँ पे फाइल सिलेक्ट करने के बाद सारे ऑप्शन आपको आपको दिखेंगे, शो ऑल पे क्लिक करेंगे और जो भी डिटेल्स हैं वो भी दिखेंगे, ठीक है। प्रोटेक्ट ई एफ एस पे आपको हमेशा टिक करना है। फुल फ्लैश करेंगे तो फ़ोन एकदम से इरेज हो जाएगा, उसकी सिक्योरिटी भी वाइप हो सकती है, उस पर ध्यान रखें आप आगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सर्वर पे क्लिक करना है। सर्वर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ब्रांड में आ जाना है, जो भी फ़ोन आपको फ्लैश करना है। जैसे कि ओप्पो में ही दोस्तों आपको रियलमी का भी ऑप्शन मिलता है, वो मैं आपको बताना भूल गया, ओप्पो रियलमी क्योंकि एक ही है, ठीक है। और यहाँ पे वन प्लस का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कुछ कुछ मॉडल सपोर्टेड हैं। तो यहाँ पे जो मॉडल यहाँ पे नहीं दी, आप क्वालकॉम टैब में आके बहुत सारे मॉडल्स, माइक्रोमैक्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, मोटोरोला का भी ऑप्शन मिल जाता है, मीज़ू का भी ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जो आपको यहाँ यहाँ पे आपको टैब्स में नहीं मिलते, यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको मॉडल का ऑप्शन मिल जाएगा। अदर्स में एक सेकंड जियो फ़ोन आया सिर्फ, मैं कोई सैमसंग का फ़ोन यूज़ कर समझ ले, ले लेते हैं हम। सैमसंग के फ़ोन में जितने भी क्वालकॉम फ़ोन हैं यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। कुछ कुछ मॉडल्स नहीं होंगे, अब सारे फ़ोन्स तो सपोर्ट नहीं होते सारे टूल्स में, ठीक है। यहाँ पे आपको मॉडल सिलेक्ट कर लेना है, कोई भी ब्रांड का आपको ब्रांड सिलेक्ट करना है, मॉडल सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे फर्म, यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको फाइल सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाए। यहाँ पे फायर हाउस सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। अगर आपने मॉडल ले लिया और यहाँ पे आपको डायरेक्ट फाइल लेके भी फ्लैश कर सकते हो। अगर आपके पास मॉडल नहीं है, कोई रैंडम फ़ोन क्वालकॉम का उसे फ्लैश करना है बिना सिलेक्ट किए, सर्वर कॉन्टेक्ट करना है, कस्टम पे आना है, यहाँ पे फायर हाउस को सिलेक्ट करना है, फर्मवेयर में उसकी एक्सएमएल फाइल को सिलेक्ट करनी है, ठीक है। और यहाँ पे नॉर्मल सारे ऑप्शन ऑन हो जाएंगे आपको। एज एफ आर पी का भी ऑप्शन ऑन होता है, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे ऑन होंगे। सेफ फॉर्मेट तो, तो ज़्यादा करके फ़ोन्स में होता नहीं, कुछ कुछ फ़ोन में सपोर्टेड है। यहाँ पे फॉर्मेट स्टोरेज में मिल जाता है। ये फायर हाउस सिलेक्ट करने के बाद ये सारे ऑप्शन ऑन होंगे आपको दोस्तों। एफ आर पी ये सब रीबूट ई डी एल भी कर सकते हो, फुल डंप फाइल भी उसका बैकअप ले सकते हो, चेंज के जी कर सकते हो। उसके बाद फॉर्मेट स्टोरेज तो नॉर्मल फैक्ट्री रीसेट हो गया वो। उसके बाद क्वालकॉम में हमें डी I जी मिल जाता है। जैसे कि आपको बता दूँ, डी I जी का मतलब मैंने आपको बताया था कि ये पूरा सिक्योरिटी के लिए काम आता है, हमें सिक्योरिटी रिपेयर करने के लिए काम आता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों M T K mode, MediaTek, MediaTek का टैब मिलता है दोस्तों। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको स्पेशल मिल जाते हैं। सबसे पहले flashing का, जैसे हम एस पी टूल में फ़ोन्स को फ्लैश करते हैं उसी तरीके से यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं। यहाँ पे ऑथेंटिकेशन बाईपास करने के लिए आपको डायरेक्ट टिक लगाना है, कोई M C T tool download करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ पे टिक करेंगे ऑटोमेटिक ऑथेंटिकेशन पहले बाईपास करेगा, उसके बाद फ्लैश, फ़ोन फ्लैश होगा। यहाँ पे आप जी पी टी भी रीड कर सकते हो, फ़ोन्स के पूरे फ़ोन्स के जो फाइल्स हैं वो दिख जाएंगे आपको। प्रीलोडर स्किप कर सकते हो। स्कैटर फाइल सिलेक्ट करना है, यहाँ से सर्वर पे करेंगे तो वहीं सेम क्वालकॉम के जैसा मॉडल नंबर दिख जाएगा और यहाँ पे आपको ब्रांड के बाद मॉडल दिख जाएगा। मॉडल सिलेक्ट करके डायरेक्ट फ़ोन का फाइल सिलेक्ट करके आप फ्लैश कर सकते हो। इसमें कोई भी आपको डी एल लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप आपके पास स्कैटर है, डीए है, तो यहाँ पे आप स्कैटर ले सकते हो, डीए ले सकते हो, ऑथेंटिकेशन फाइल्स ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ से आपको फैक्ट्री रीसेट और एफआरपी का ऑप्शन मिल जाएगा, और ये बूट लोडर अनलॉक है, और ये रीलॉक है, और ये ऑथेंटिकेशन बाईपास है। अगर यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक बाईपास करेगा, अगर मैनुअली करना है तो आप यहाँ से मैनुअली भी कर सकते हैं। और सेव फॉर्मेट जिसमें सपोर्ट है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, एम आई रीसेट भी मिल जाएगा एम आई को फ़ोन्स के लिए। मेटा मोड में आप लोगों को बता दूँ, जैसे कि ओप्पो के फ़ोन्स में यहाँ पे आपको मेटा मोड का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे मेटा मोड में क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली मेटा मोड में आएगा, फिर उसमें आएगा। बट यहाँ पे एम टी के टैब में आपको अगर मेटा में आना है तो आप यहाँ पे किसी भी फ़ोन को नॉर्मली पहले मेटा में बूट कर सकते हो, फिर उसके बाद आपको जो ऑप्शन सिलेक्ट करना है वहाँ पे आप सिलेक्ट करके ट्राई कर सकते हो फ़ोन आपका किस ऑप्शन में फ्लैश हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, रिकवरी मोड में भी कर सकते हो उसको, मेटा मोड में, और बहुत सारे ऑप्शन है। सिक्योरिटी बाईपास का भी आप टिक लगा सकते हो, सिक्योरिटी भी बाईपास हो जाएगी। उसके बाद एंड्रॉयड आता है, इसका एक सेकेंड, सॉरी एक ऑप्शन छूट गया, ये एम टी के यूनिवर्सल जो कि बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। यूनिवर्सल में दोस्तों ये जो आपको मैंने यहाँ पे बताया flashing के भी यहाँ पे सारे टूल्स मिल जाते हैं। एम आई अकाउंट के कुछ कुछ फ़ोन्स होते हैं जो रीलॉक होते हैं वो आप यहाँ पे फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। कुछ कुछ फ़ोन्स के यहाँ पे आपको कस्टम प्रीलोडर भी सिलेक्ट करने पड़ते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ओप्पो के भी हैं, वीवो के भी हैं, नाइन ए के भी हैं, और डम फाइल को भी यहाँ पे आप फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। D A file, custom D A file select कर सकते हो। डी ए का मतलब जो डाउनलोड एजेंट फाइल होता है वो होता है, ठीक है। उसके बाद स्पेशल जो टैब है, वन क्लिक टैब है, आपको मैं यहाँ पे बता दूँ जेनरिक और एक स्पेशल, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा बैक ऑप्शंस बहुत ही स्पेशल स्पेशल है यहाँ पे। एन वी एम ई और इरेज रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाता है, सिक्योरिटी रिपेयर का है, हेल्थ चेक कर सकते हो, ऑरेंज एस एम एस का भी ऑप्शन मिल जाए। किसी किसी में एरर आता है वो के बारे में आपको मालूम होगा, किसी किसी फ़ोन में एरर आता है ऑरेंज मैसेज का वो आपको मालूम होगा। उसके बाद erase F R P factory reset मिल जाता है, R P M B read write कर सकते हो। जैसे कि वीवो के एक फ़ोन में प्रॉब्लम आया था, R P M B backup करने के बाद उसको राइट करना पड़ता था, जिससे वाई सेवेंटी थ्री ऊपर आई बटन में आपको लिंक दूंगा, आप देख सकते हो वहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हो वही बूट लोडर अनलॉक रीलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे पैच डी एम वेरीफाई का एरर जिसमें आता है आप उसे सही कर सकते हो। और सेट बूट स्लॉट इसके बारे में मुझे भी नहीं पता है, आप अगर आपको जा, जानना है तो आप कमेंट करें, मैं इसके बारे में जानकारी लेके आपके ऊपर वीडियो बना दूंगा। रीड बैक कर सकते हो, फाइल से रीड सकते हो, ऑथेंटिकेशन बाईपास कर सकते हो, फोर्स बी रूम में जा सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्पेशल टैब मिलता है, यहाँ पे ओप्पो और आर एम एक्स मतलब रियलमी ओप्पो के इरेज कर सकते हो I D. D L error आता है ना, आप लोगों को मालूम होगा कुछ कुछ फ़ोन्स के एफ आर पी करने के बाद या फिर फॉर्मेट करने के बाद या फिर नॉर्मली डी एल एरर आता है, यहाँ पे आप डी एल एरर भी फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको रिमूव डेमो का ऑप्शन मिल जाता है। डायरेक्ट यहाँ पे आपको कोई भी मॉडल सिलेक्ट नहीं करना है, ऊपर आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको रिमूव डेमो पे क्लिक करना है और आपका फ़ोन का डेमो रिमूव हो जाएगा। और फिक्स कन्वर्ट ये तो मैंने भी नहीं किया आज तक, अगर करूँगा तो बता दूँगा आप लोगों को। ओ टी ए मतलब जो ओ टी ए अपडेट होता है उसको डिसेबल कर सकते हो। सिक्योरिटी के चेंज करने के लिए ऑप्शन है, मत यूज़ करना कभी। Remove demo, disable O T A, यहाँ पे भी वीवो का मिल जाता है ऑप्शन। ये वीवो का यहाँ तक अभी तक ओप्पो और रियलमी का था। उसके बाद दोस्तों ये जो है ये तीनों चारों ऑप्शन आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे एम आई रीसेट करने के लिए होता है। ये नॉर्मली आपके फ़ोन का एम आई अकाउंट रीसेट करेगा। अगर आपका एफ एम आई ऑन है एम टी के फ़ोन्स में तो वो रिलॉक होगा। अगर आपको उसको डिसेबल करना है, आपको डिसेबल एम आई अकाउंट पर क्लिक करना पड़ेगा। तो अगर आपको एरर आ रहा है डी ए का, प्रीलोडर कोई भी एरर आ रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों बहुत से लोगों को क्या करना पड़ता है, बहुत से मॉडल्स में क्या करना पड़ता है, यहाँ पे कस्टम प्रीलोडर पर क्लिक करना, आपको यहाँ पे एरर आएगा ही आएगा। नाइन ए मॉडल्स और बहुत सारे मॉडल। कस्टम प्रीलोडर पर टिक करने के बाद यहाँ पे आपको आना है और यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैंने एम आई के जो रिलॉक होते हैं ना, वहाँ पे आपको नाइन ए सी टेन ए है, नाइन ए है, जो भी है उसको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप डिसेबल करेंगे तो आपका जो फ़ोन है उसका एम आई अकाउंट डिसेबल होगा और वो नेट लगने के बाद मतलब वाईफाई या फिर नेट मिलने के बाद रीकनेक्ट मतलब रीलॉक नहीं होगा, ठीक है। करप्टेड करप्शन मतलब ये अपना गवर्नमेंट का करप्शन नहीं, और ये जो आ, कुछ कुछ एम आई करप्ट हो जाते हैं ना फ़ोन्स, उसको फिक्स करने के लिए, डाउनग्रेड फिक्स करने के लिए यहाँ पे नॉर्मल एम डी के मोड में टेस्ट पॉइंट में हवाई आई डी निकाल सकते हो, ओ ई एम चेंज कर सकते हो और सैमसंग का के जी लॉक निकाल सकते हो। बहुत सारे फ़ोन्स के सपोर्टेड है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। सेकंड ऑप्शन, उसके बाद का ऑप्शन आता है एंड्रॉयड पैकेज मैनेजर है, इसको तो ए पी के फ़ोन्स के लिए, ए पी के के लिए यूज़ होता है। मेन जो है यहाँ पे आपको इसके अंदर ऑप्शन मिल जाएंगे। नोकिया के जो एन बी ओ फाइल्स होते हैं जो पहले फ्लैश करते थे, अभी भी क्वालकॉम फ़ोन्स में या फिर एम टी के फ़ोन्स में जो ओ एस टी फ़ोन से फ्लैश करते थे ना, वहाँ पे आप इसको अनपैक कर सकते हो। मतलब उसको अगर एम टी के का फ़ोन है तो उसको आप स्कैटर फाइल में उसको कन्वर्ट कर सकते हो। यहाँ पे एफ आर पी बाईपास का ऑप्शन मिलता है, इमेज कन्वर्ट का ऑप्शन मिलता है यहाँ पे। उसके बाद O E M O O F P M T K unpack, मतलब जो ओप्पो और रियलमी के जो फाइल्स हैं दोस्तों, जो लेटेस्ट फाइल है जैसे रियलमी थ्री, रियलमी और उसके बाद एफ आई एस होते हैं, जो अगर आप उसे फ्लैश करना चाहेंगे तो आपको ओ पी एफ फाइल मिलता है, जिसके जो आपको स्कैटर फाइल आप सर्च करेंगे स्कैटर फाइल आपको गूगल में मिलेगा। तो अगर आपके पास ओ एफ पी फाइल है तो आप यहाँ से डायरेक्ट उसे अनपैक करके एम टी के फाइल में कन्वर्ट, मतलब आपको स्कैटर फाइल मिल जाएगी और आप उसे ऑथेंटिकेशन बाईपास करके फ्लैश कर सकते हो। नॉर्मली जैसे आप एस पी टूल से सारे फ़ोन्स को फ्लैश करते हो, ठीक है। एप्पल टैब, तो एप्पल टैब के बारे में ज़्यादा कुछ तो नहीं बताऊंगा मैं आपको, लेकिन जो जो एडवांस जो इसके अंदर चीज़ें आपको मिल जाती है वो सारे कुछ मैं बता दूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले अगर आपके पास हेलो स्क्रीन है तो हेलो स्क्रीन को आप बाईपास कर सकते हो, बट उसके अंदर आपको नेटवर्क नहीं मिलने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप अगर आपका फ़ोन डिसेबल है, पासकोड मोड में है, तो आप उसको बैकअप ले सकते हो। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो पासकोड डिसेबल मोड में आप इसे बैकअप ले सकते हो। बैकअप लेने के बाद फ़ोन को रिस्टोर कर सकते हो। बैकअप रिस्टोर करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोन जो है वो अनलॉक हो जाएगा, आप उसे यूज़ कर सकते हो। आपका जो स्पेशली इसके अंदर जो यहाँ पे आपको वेबसाइट पे मिल जाती है ना फाइल डाउनलोड करने के लिए, आपको मैं दिखा दूँ यहाँ पे ये कुछ फाइल्स है जो एप्पल के रैम डिस्क फाइल हैं, वो सब आपको यहाँ पे लेने पड़ेंगे। अलग अलग मॉडल के अलग अलग फाइल्स आते हैं। ये सारे फाइल्स आपको डाउनलोड करके उसके फोल्डर में जो सी ड्राइव मैंने आपको बताया था यहाँ पे, हाँ ये unlock tool के सी ड्राइव में यहाँ पे आपको डालने पड़ते हैं, जिसमें आपको डेटा में डालना है, जिसमें भी आपको एप्पल के जहाँ पे भी आपको पाथ दिखाएगा वहाँ पे डालना हुआ डालना होगा रहेगा। आप इसके बारे में ज़्यादा डिटेल अगर जानना चाहते हो तो आपको Youtube के ऊपर जो इनके चैनल्स हैं इस पर आपको मिल जाएंगे कई किस तरीके से करना है। बहुत सारे चैनल्स हैं दोस्तों, ये देख सकते हो, चैनल वन, चैनल टू एप्पल। तो आपको चैनल टू एप्पल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देख सकते हो ट्वेंटी थ्री के सब्सक्राइबर्स भी है इसके अंदर। और वीडियोस पे क्लिक करेंगे सारा दोस्तों सारा कुछ इसको मिल जाएगा आपको। फाइल कैसे डाउनलोड करनी है, सी ड्राइव में कहाँ पे आपको फाइल को पेस्ट करना है, हर मॉडल के लगभग लगभग यहाँ पे आपको वीडियोस भी मिल जाएंगे। हेलो स्क्रीन कैसे बाईपास करना है और कुछ ऐसा नंबर सीरियल नंबर से भी कुछ ऑप्शंस आ गए हैं। पर्पल मोड में सीरियल नंबर बाईपास करने का ऑप्शन मिल जाता है। फिर उसके बाद जेल ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और यहाँ पे फंक्शंस में वही डिसेबल, ज़्यादा कुछ नहीं बता पाऊँगा मैं दोस्तों मैं एप्पल के बारे में। एप्पल के बारे में अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो मैं आप लोग कमेंट करिए, मैं एप्पल के ऊपर एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, क्योंकि ये वीडियो भी स्पेशली बहुत ही लंबी होने वाली है, कुछ एक घंटे के ऊपर चली जाएगी लगता है ये वीडियो। इन्फिनिक्स में भी नॉर्मल दोस्तों, इन्फिनिक्स में आएंगे तो जैसे सारे फ़ोन्स में आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, मॉडल नंबर सिलेक्ट करना है, फैक्ट्री रीसेट मिलता है, एफ आर पी मिलता है, बूट लोडर मिलता है, वाइप एन बी ए भी मिलता है। ज़्यादा ऑप्शन आपको इसके अंदर भी नहीं मिलने वाले। नॉर्मल आप फ़ोन को अनलॉक कर सकते हो। flashing के लिए आप unlock tool, unlock tool के ये मीडियाटेक को यूज़ करते हो, क्वालकॉम को यूज़ करते हो। अगर आपका फ़ोन क्वालकॉम है तो क्वालकॉम में जाके यहाँ पे आप अगर आपके पास फाइल है तो इन्फिनिक्स के भी फ़ोन को या फिर किसी भी फ़ोन को फ्लैश कर सकते हो। उसके बाद एक लास्ट ऑप्शन मिलता है हमें स्पेक्ट्रम का। स्पेक्ट्रम के ऑप्शन में दोस्तों आने के बाद यहाँ पे आपको ब्रांड मिल जाएगा। जो भी ब्रांड में एस पी डी फ़ोन है, जो स्पेक्ट्रम फ़ोन है, वो सारे फ़ोन्स यहाँ पे आपको शो करेंगे। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों जियोनी सिलेक्ट कर लिया हमने, जियोनी के अंदर जो भी मॉडल होंगे, नोकिया के अंदर जो भी S P D model, S P D models हैं वो सारे दिए जाएंगे। कभी कभी दोस्तों क्या होता है ना, यहाँ पे अगर यहाँ से अनलॉक करेंगे नोकिया के टाइप से तो नहीं होता, आपको यहाँ पे आकर नॉर्मल सिलेक्ट करेंगे फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। इसमें एफ आर पी सपोर्ट नहीं तो एफ आर पी नहीं होगा, सिक्योरिटी का भी ऑप्शन मिल जाता है साथ में। जिसमें एफ आर पी का सपोर्ट है उसमें आप एफ आर पी भी अनलॉक कर सकते हो। पैक फाइल भी आप यहाँ से फ्लैश कर सकते हो। जैसे आप सभी को मालूम नहीं हो तो मैं बता दूँ, एस पी डी फ़ोन्स को फ्लैश करने के लिए पैक फाइल लगती है, पैक फाइल से भी आप इसे यहाँ पे फ्लैश कर सकते हो। तो दोस्तों ये रहा हमारा पूरा unlock tool को नॉर्मली मैंने कोशिश किया जितना आप लोगों को मैं बता सकूँ इस तरीके से बता दिया। तो एक बार आपको मैं पूरा ओवरव्यू दे दूँ unlock tool को कैसे ख़रीदना है, कैसे यूज़ करना है, आपने देखिएगा। एक बार फिर से मैं आपको बता दूँ, वेबसाइट पे चले आना है। वेबसाइट के ऊपर आपको इस तरीके की वेबसाइट मिल जाएगी। वेबसाइट के अंदर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आपको जो भी नए अपडेट्स आएंगे वो देखने को मिल जाएंगे। डाउनलोड टूल पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे ड्राइवर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको एप्पल के फाइल्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको हेल्प के जो उनके चैनल्स है वो मिल जाएंगे। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे ईमेल आईडी और यूज़र आईडी क्रिएट करना है, पासवर्ड क्रिएट करना है, I am not robot पे क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद इस तरीके का ऑप्शन मिल जाएगा। अकाउंट में आएंगे आपको आपको अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा। जिस किसी से भी आपको यहाँ से एक्टिवेशन कराना है दोस्तों, जिस किसी से भी आपको दोस्तों एक्टिवेशन करना है, आपको यहाँ पे उसको यूज़र आईडी और आपका ईमेल आईडी देना पड़ेगा और जो भी चार्जेस होगा वो आपको बता देंगे। नॉर्मली दोस्तों मैं आपको अगर मैं बता दूँ वीडियो के अंदर तो थ्री मंथ के सत्रह सौ और सिक्स मंथ के कुछ चौबीस सौ के लगभग चल रहा है और ट्वेल्व मंथ के दोस्तों थ्री सेवन डबल ज़ीरो का भी होता है, थ्री एट डबल ज़ीरो होता है। तो दोस्तों ये प्राइजेस क्या होते हैं, जो हमारा पोर्टल होता है, पैनल होता है, उसमें अप डाउन होते रहता है, पचास रुपये सौ रुपये, तो उसके ऊपर डिपेंड करता है, डिफरेंस होते रहता है प्राइसेस। तो आपको जहाँ से लेना है आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। तो इस वीडियो में आप लोगों को इतना ही बताना था, और अगर और किस टूल के ऊपर आप लोगों को वीडियो चाहिए कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूँगा उस टूल के ऊपर वीडियो बनाने की। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। बाय बाय दोस्तों, मिलता हूँ आपको नए वीडियो में नए tips के साथ, नए tips के साथ। तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल पे।